नमस्कार, आप देख रहे हैं Capital News, मैं हूं प्रफुल्ल गिरी। Capital News पर हमने पहले एक खबर दिखाई थी कि पांकी विधानसभा का राजनीतिक समीकरण बिगड़ सकता है, क्योंकि वजह है कि पांकी से बिनोद सिन्हा इस बार चुनावी मैदान में आ रहे हैं। अभी हम सीधा बात कराएंगे आपको बिनोद सिन्हा से, उनके विजन को जानेंगे कि पांकी विधानसभा से वो क्यों चुनाव लड़ना चाहते हैं। और अ, हम आपको लेकर आए हैं बिनोद सिन्हा जी के पास, हमारे साथ हैं अभी। आपका स्वागत है Capital News पर। और मेरा पहला सवाल, पूरे झारखंड में सिर्फ पांकी ही क्यों?
बहुत बहुत धन्यवाद प्रफुल्ल जी। ऐसा है कि मैं पांकी 2013-14 में भी आया था। मेरा काफी सारा, मैं करीबन चार पांच महीने घूमा भी था, सब लोगों से मिला भी था। एक उनके प्रति मेरा भी प्यार था, उनको भी मेरे प्रति बहुत आकर्षण था और सब लोग चाहते थे कि मैं आऊं, लेकिन मेरी कुछ दुविधाएं थी, मेरी कुछ परेशानियां थी, केस कचहरी सब बहुत सारा पेंडिंग्स था जो अभी भी है कुछ, लेकिन बहुत सारा सॉल्व हो चुका है, हद तक सॉल्व हो चुका है। बहुत सारे आरोप थे, आरोप थे जिसको लेके लोग हमेशा विवाद में विवाद पैदा कर रहे थे। उन सब चीजों का जवाब देने के लिए मुझे था कि मैं पहले केस लड़ लूं, उससे एक जगह में ला दूं, उसके बाद मैं पब्लिक के बीच में आऊं, नहीं
निर्बाध रूप से पब्लिक की सेवा कर सके, बीच में कोई रुकावट ना हो। ये
कोई रुकावट ना आए, इसी के लिए मैं बीच में फिर रुक गया था। और अभी क्योंकि पांकी में मेरा आने का मुख्य वजह यह है, ये क्षेत्र भौगोलिक दृष्टिकोण से इतना अच्छा है, यहाँ सारी चीजों की सुविधाएं हैं, लेकिन ये विकास नहीं हो पा रहा है। यहाँ इच्छा शक्ति की कमी है, लोग चाहते हैं विकास होना। बताइए, एक छोटा सा चीज है अमानत बैराज जो बन सकता था, जिससे लिफ्ट इरिगेशन सिस्टम से लाखों एकड़ खेती भूमि सिंचित हो सकती थी, लेकिन वो नहीं हो पा रहा है।
जी। भूमि सिंचित हो सकते थे।
क्यों? क्योंकि यहाँ इच्छा शक्ति ही नहीं है। मैं किसी नेता पे टिपा टिका टिप्पणी करने में यहाँ नहीं आया हूं। मैं चाहता हूं कि इसको किस तरह, सबसे पहला मेरा प्राथमिकता होगा अगर मैं आया यहाँ, अगर नहीं मैं तो आ ही चुका हूं, लेकिन अगर मुझे मौका मिला सेवा करने का, पब्लिक अगर मुझे एक्सेप्ट करती है कि हाँ आप आइए, आप करिए, जैसा कि बहुत लोगों ने मुझे बुलाया भी कि नहीं इस बार आपको आना ही होगा, इसलिए मैं आया यहाँ पे।
पांकी को लेकर जैसा कि आपने बताया कि एक अमानत बराज की योजना को संचालित करना, और क्या प्राथमिकताएं होंगी आपकी पांकी को लेकर?
देखिए, दूसरा सबसे बड़ा प्राथमिकता जो मेरा होगा वो है रोजगार सृजन करने का, कि यहाँ रोजगार कैसे सृजित किया जाए। सबसे पहले तो एक एसईजेड का निर्माण होने का करवाने का मैं प्रयास करूंगा कि यहाँ एक स्पेशल इकोनॉमिक जोन, एक एरिया, चूंकि यहाँ लाखों एकड़ जमीन ऐसी खाली भी पड़ा हुआ है, बंजर जमीन है, वहां एक अगर एसईजेड बनता है, यहाँ से बनारस मंडी भी बहुत नजदीक है, जितना दूर यहाँ से रांची और जमशेदपुर होगा, उतना दूर में आप बनारस पहुंच सकते हैं, जो एक बहुत बड़ा बाजार है।
हम्म हम्म।
और यहाँ अगर उपलब्ध हो जाए और यहाँ अगर इंडस्ट्रियलाइजेशन होगा तो यहाँ का रोजगार का संख्या और यहाँ स्किल लेबर का कमी भी नहीं है। लोग बहुत बुद्धिमान और समझदार लोग हैं। यहाँ सब आत्मसम्मान और व्यवहार के भूखे हैं, इनको कोई दूसरी चीज से मतलब नहीं है। सिर्फ अच्छे व्यवहार से अगर काम किया जाए, अच्छे नियत से काम किया जाए, तो यहाँ सफलता किसी को रोक नहीं सकती, सब लोग सफल होंगे यहाँ।
आपने बताया कि करीब दस साल पहले एक बार आप पांकी विधानसभा की ओर आए थे और कारण भी बताया कि क्यों वापस गए, लेकिन अब जब दस साल के बाद लौटे हैं तो लोगों से, यहाँ की जनता से किस तरह का समर्थन मिल रहा है?
बहुत अच्छा प्यार मिल रहा है, बहुत अच्छा व्यवहार उनका मिल रहा है। बस उनका एक ही शिकायत है कि फिर तो वापस नहीं चले जाएंगे, लेकिन मैंने उनको बोला है कि नहीं, इस बार मैं अगर मैं आपके द्वार में आया हूं, मुझे उम्मीद है टिकट कोई अच्छी पार्टी से, बड़ी पार्टी से मिलेगी भी, मैं प्रयास करूंगा। नहीं भी मिलेगा तो मैं निर्दलीय भी प्रयास करूंगा आपका सेवा करने का, मेरा यही सोच है।
तो आपने सुना, बिनोद सिन्हा जी हमारे साथ थे, इनके विजन को और इनकी प्राथमिकताओं को हमने दिखा और लगातार पांकी विधानसभा समेत पूरे पलामू के चुनाव की गतिविधियों से जुड़े रहने के लिए आप बने रहिए Capital News के साथ।